ध्याये स्थिरेन चित्तेन गनेशं सर्वसिद्धिदं बुद्धि प्रकाशकं पूर्णं योगिनाम हृदिसं स्थितं जितंते नाखिलं नाना ब्रम्हवर्ननवर्नितं नाना जगत्समूहम्वै गनेशे नोभयं कृतं भक्तसम्रक्षणार्थाय निर्गुण सगुणस्तुयह नाना बतारवान सोपी नाना भेद धरो बभव तस्मैनमो गनेशाय नरकुंजर रूपिने सगुणो नररूपोयह निर्गुणो गजवक्त्रकह नमशिवाय शांताय विष्णवे प्रभविष्णवे सूर्याय शत्तये चईव चतुर्धाते विभागिने ब्रम्हानम शेषनागंच नरम्नारायनम सदा नमामि भाव युक्तोहं पुराण पुरुषंपरं देवानाई योगिनाम चैवा महरशीनाम महात्मनाम ब्रजामि शरणं नित्यं पुराण ज्ञानसिद्धये गनेशो वफ्पायात प्रणमत गनेशं जगदिदं गनेशे नत्रातं नमयह गनेशायम हते गनेशान नास्त्यन्यत त्रिजगति गनेशस्यम हिमा गनेशे मत्चित्तं निवसतु गनेशत्वमवमाम अथा वेदेशु उपनिशिद्ध वाकियेशु इतिहास पुराण वाकियेशु तद उभयवर्त्मानुगानाम अस्माद आचार्याणाम श्रीमत चंकर भगवत्पाद श्रीमत अपयदीक्षितेंद्रादीनाम गरंथेशुच सविशेशम उपासियम निर्विशेशम च नियेयं द्विप्रकारकं ब्रम्ह स्पष्टं निरूपितं। अंतस्तत धर्माधिकरने उच्यते स्यात परमेश्वरस्यापी इच्छावशात मायामयम रूपम साधकानुग्रहार्थम इति। अयमेवार्थाह श्रिमदपयदीक्षितेंद्रैहि शिखरिनी माला व्याख्यान भूते शिवतत्व विवेके ग्रंथे सुस्पष्टमुदगोशि। एवं भूतस्यापि ब्रमहनह लोकानुग्रहिकर असिकतया कल्पित गुणादि विभागं मायोपाधिकं सर्वोत्तरं सगुणं रूपम निरूपयती इति। एवं मुक्त्वा त्रयोदशुं श्लोकं निबध्नन्ति गुणाती तो पित्वं सगुणईव मायाशबलितह परिश्कुर्वन सांभं वपुरसितकंठं त्रिनयनं अभिख्याभिख्यातह शिवभव मुखाभिर विजयसे नियंता लोकानां सहरिहर पंकेरु हभुवां इति मध्वत अंत्रमुखमर्दनेच अपिच भगवानेको नेकस्तनुस्तनुमान पे इत्युक्तन अयमर्थस्च साग्निचित्य वाजपेजे याजि श्री भासकराराय दीक्षितेंद्रईरपी प्रदर्शितह श्री गनेशो पुपुरानस्य उत्तरखंडांतर गतस्य गनेश सहस्रनामस्तोत्रस्य खद्योतनामनी व्याख्याने सगुणम्तु रूपम उपासका नुग्रहार्थम कल्पितमेव इति उपासका रुचिवय चित्रियेन नाना विधम इति तत्रईव पुनरुच्य तेश्री भासकराराय दीक्षितेंद्रईहि तेशु आदित्यम अंबिकाम विष्णुम् गननाथं महेश्वरं इति स्मृत्युक्त रूपानी तत्त दवांतर मूर्ति भेदाश्च तत्त जन्मायत तत्त संस्कारानु गुण्येन उपास्यानी इति सर्वेपी इश्वराहा एव अत एव पुराणान्य पे तत्त दुपासकानु जिग्रिक्षया प्रवृत्तानी तस्यतस्याइव सर्वोत्तमत्वं अन्येशाम ततह अपकर्षम्च नहिनिंदान्यायन प्रतिपादयंति इति श्रिमद अपय दीक्षितेंद्राहा मध्वतंत्रमुखमर्दने आहु हु शिवं विष्णुम्वाय द्यभिदधति शास्त्रस्यविषयं तदिष्टं ग्राह्यं नह सगुणमपितत ब्रम्हभजतां विरोधो नाती वस्फुरति नहिनिंदान अयविदां इति अयमेव नहिनिंदान न्यायह श्लोकांतरे तद व्याख्यानेच उच्यते दीक्षितेंद्राही हु स्फारात ततत पुराणा गमवचन शतक प्रापिता यान्यनिंदा ततत भक्त्यादी सिद्धेई भुवन विरचने साभवे द्वारामात्रम इति व्याख्याने एव मुक्तम तैहि परस्पर निंदा वचनानी नहिनिंदा निंद्यम निंदितुम प्रवर्तते अपितु स्थुत्यम स्थोतुम इतिन्यायेन उधिता अनुधित होम निंदा अधिशु द्रिष्टेन ततत देवता विशय निष्चल भक्ती सिधिप प्रयोजने स्थुति विरचने द्वारामात्रत्वेन उपपन्नानी इति पुनरुद्ष्यते भासकर राय दीक्षितई ही तत्र गणपति विशय हेरंबोपनिशत गणेशोपनिशदा द्याहा श्रुतयह अईदंपर येर्ण गणपत तंत्रानी गणेशोप पुराणं पुराणांतरेश्वपी तत्र तत्र सर्वोत्तमत्व निरूपन भागाश्चेती शतशह प्रमानानी तत द्विदाम स्पष्टानी इति सर्वेशाम पुराणानाम अध्य गणेश मुद्गल ब्रमह ब्रम्हांड पुराणानी गणेशम अधिकृत्य प्रवृत्तानी मुद्गल पुराणम अधिकृत्य वक्षियामी कह अस्य पुरानस्य निर्माता किम अस्य पुरानस्य वैशिष्ट्यम अस्यच पुरानस्य कह विशयह इति ध्ययं इदमेव वक्त्र वैलक्षण्यम प्रबंध वैलक्षण्यम प्रतिपाध्य वैलक्षण्यम इति त्रिविधमाहु। अत्र प्रबंध कर्ता प्रमाता मुद्गल महरशिह। तद्रचितफ प्रबंध हा मुद्गल पुराणं प्रतिपाध्यश्च भगवान गनेश्वरह भगवतो गनेश्वरस्य वैभवे ध्याते सति भजनीयस्यतस्य प्रमेयस्य तत्वं ज्ञायेत। मुद्गल पुरानस्य प्रबंधस्य वैभवे ध्याते सती प्रबंध वैलक्षण्यम ज्ञायेत वक्तुर वैभवे ध्याते सती प्रमात्र वैलक्षण्यम ज्ञायेत इदानिम वक्त्र वैलक्षण्यम वक्ष्यामि शुरुयत यत्रोयम श्लोकह पुरानस्य विनिर्मात्रे श्रीगने शावतारिने ब्रमहस बरूपिने तुभ्यम मुद्गलाय नमो नमह इति मुद्गलाचार्यार्णाम कथा इत्थम वर्निता पुरानेशु पुराही अंगिरसह महरशेह पुरस्तात मुद्गर सद्रिशह कष्चित तेजो गोलकह अंतरिक्षातु भुमउपपात सुक्ष्मतोवलोकनेन समहरशेही कंचिद अर्भकम दृष्टावान तत्र वात्सल्येन तम अर्भकम स्वहस्तेतधानह स्वपत्ययशृतिदेव्यईदव साच स्थन्यप्रदानेन तम अर्भकम पुत्रीचकार तदन अंतरं भगवान गजाननह अशरीरिण्या गैर्वाण्या वाण्या तम प्रोवाच भोमहामुने मत भक्तवर्योयं ममैवाम्षरूपह ते ग्रहेवतिर्नह अस्य मुद्गलह इति समंत्रकम नामकुरू इति भगवदाग्यया तथैव तन नामकृत्वा यथाविधि तम पुत्रम सम्स्कृत्य महतीम मुदमाप अंगिराह उचिते वयसे सह मुद्गलह अत्रियनसुय योहो पुत्रीम दत्ता त्रेयस्य भगिनीम आत्रेहीम उपयेमे कालक्रमेन परमात्मतत्त्वं आत्मसात्कर्थुकामोयं तीवरतरं तपह चचार तस्य तपसा भीतह देवेंद्रह अंतराय यहे तध्वंसयितुम दुर्वाससं मुनिम् प्रेशया मास मासत्रयम उपोशितस्वन पे नतस्माद्वरताच्चाला समुद्गलह तस्य एतया स्थिरतर धिशनया संतुष्टः दुर्वासाह तस्मय वरंधत्वा निर्जगाम निर्गते तस्मिन दुर्वाससी विमानमेकं मुद्गलं स्वर्गमानेतुमागतं स्वर्ग सुखम अपि न शाश्वतं इत्यनुचिंत्य न स्वर्गं जगाम सह विमानम्च तेन विनईवप प्रतिनिवृत्तं एत द्वृत्तांतं ज्ञात्वा तत्पिता अंगिराह तस्मै गानेशम द्वैतसि धान्तं परमं ब्रामहनस्पत ज्ञानम उपदिदेश एकाक्षरेच मंत्रे तम दीक्षयान चक्रे पुनरपि समुद्गलह तीवरतरं तपश्चर्याम कृत्वा गनेशम तोशयामास तद तपसाप्पृतह गनेशह लोके गानपतं भक्तिमार्गं विकासयतुम मुद्गलं ययुँगत तद आज्ञया मुद्गलनामकं एतत पुराणं तेने इदानीम प्रबंधवैलक्षण्यम वक्षयामी श्री गनेशस्य अचिंत्यात भुत गुणमहिम विभूतिवैभव निरूपन परोयं प्रबंधाह नवखंडात्मकह महर्श्रिभिर मुद्गलाचार्यह अस्मिनपुराणे दक्षाय प्रजापतये श्री गजाननस्य विविधाह अवतारकथाह निवेधिताह तत्र तत्र रामायन भारत श्रीमत भागवतोक्ताह कथाह अप्युक्ताह प्रतमे खंडे मत्सरा सुरवधार्थम वक्रतुंडा अवतारत चरितवर्णनम कृतम द्वितिये खंडे गजा सुरवधार्थम एकदंत अवतारत चरितवर्णनम त्रतिये मोहा सुरवधार्थम महोदर आवतारत चरितवर्णनम चतुर्थे खंडे लोभा सुरवधार्थम गजाना अवतारत चरितवर्णनम विज्णा सुरवधार्थम विज्णराजा अवतारत चरितवर्णनम पंचमे खंडे क्रोधा सुरवधार्थम लंबोदर आवतारत चरितवर्णनम मायाकरा सुरवधार्थम मूशकगा अवतारत चरितवर्णनम शश्ठे खंडे कामासुरवधार्थम विकटावतारत चरितवर्णनम मयूरक्षेत्रमाहात्म्यवर्णनम्च सप्तमे खंडे ममासुरवधार्थम विग्णराजावतारत चरितवर्णनम अष्टमे अहमासुरवधार्थम धूम्रावतार चरितवर्णनम नवमे खंडे एकईक स्यापि खंडस्य माहात्म्य वर्णनम पुराण समाप्ति कथनम्चकृतम दैवदुर्विपाकात अलभ्यताम गतमिदम उपपुराणम पंचशत हायने भ्यवपूर्वम गुर्जरवास्तव्य ही कष्चि द्विप्रवर्य ही स्वयं भगवतो गनेशादेवल लब्धं गुर्जरेशु सोरटी सोमनाथ नामकस्य क्षेत्रस्य नातिदूरे वर्तमाने आम्बी ग्रामे मोरेश्वर नामकस्चि द्विप्रवर्यह भार्जियासह वसतिस्म अनपत्य उतव दंपति पुत्र प्राप्त्यर्थम महाराष्ट्रस्थितम मयूरक्षेत्रमा सेदतु। तत्र सपत्नीक स्यतस्य तपसा परितुष्टह भगवान गणनायकह वरम्दत्व तयोर मनीशाम सफलाम चकार। स्वस्थानमागतस्य तस्य विप्रस्य अचिरादेव पुत्रह कष्चित जग्ये श्री मुद्गलाचार यानाम अवतारह अयम इति कत्यते। इश्वर नामनी समवत्सरे, श्रावणमास शुक्लपक्ष पंचमी भूमवासरे, तस्य जनिही वभूव, पिता तस्य गणेशह इति समंत्रकं नामचकार। वेदशास्त्रा ध्ययनान अंतरम श्रिंगेरी जगत्गुरुशंकराचार यानाम अनुग्रहेन, सन्यासाश्रमे धीक्षिताह एते गणेशशर्मानह, कालक्रमेन मयुरक्षेत्रम समासाध्य, तीब्रतरम तपहकुर्वंतहा आसन। मुद्गल पुराणं दुर्लभं इति चिंताकुले भ्यह ते भ्यह कदाचित धुण्धी राजनामा कश्चन ब्रामहनह, पुराणं इदमानिनाय, ब्रामहनोसाव साक्षात गजाननह एव इतिकत्यते। उच्यतेयं श्लोकह, श्रीमुत्गलाम्ष संभूतं, गानेशाक्ग्रेसरंपरं, श्रीमत गणेशयोगींद्राचार्यवर्यं दमाम्यहं इति। इदानिम् प्रतिपाध्यवैलक्षण्यम् वक्ष्यामे, सर्वजगन दियंताही गणपतिही, वियदादि प्रपंचस्य समुहो गणउच्यते इत्याहुँ, श्रीभास्करराय दीक्षिताहा। तस्य गणस्यपतिही, गणपतिही, देवाधी नामपतिही, इत्यपी, गणपतिही, इत्युच्यते। महत्तत्वाधि तत्वानामपतिही, गणपतिही, निर्गुण सगुणब्रम्ह गणानामपतिही, गणपतिही। आकाश स्तल्लिंगात इतिन्यायेन आकाश व्यपदेश्ये परस्मिन ब्रम्हणि जगदुत्पत्ति स्थितिलय लीनत्वं जगन्य अंत्रुत्वं सर्वपालकत्वं इत्यादयो गुणाहा संभवंति त्वमेव केवलम कर्तासी त्वमेव केवलम धर्तासी त्वमेव केवलम हर्तासी त्वमेव सर्वंखल्विदं ब्रम्हासी इति गणपत्य थर्वशीर श्रवचनात गणपति ही परब्रम्हकोटि भूतह एव इति सिध्यति अतींद्रिय सूक्ष्माति सूक्ष्माहा निर्णयाहा शास्त्रवाक्य भ्यह एवपक कर्तुम पार्यंते सर्वजगत कारणं ब्रम्ह शास्त्रय क समधिगम्यं यद्यत गुणगण विशिष्टं रूपं शास्त्रवाक्य इही ब्रम्हत्वेना भिधत्तं तत्त देव नामरूप गुणयुक्तं तत्वं ब्रम्हत्वेन ग्राह्यं उपास्यंच वेदेशु, उपनिशत्सु, वेदान्तानु सारिशु, स्मृतीति हास पुराणादिशुच गणपतेहे पूर्ण परब्रम्ह भावफ प्रसाधितह गणपत्य थर्वशीर्शस्तुतो त्वमेव प्रत्यक्षम्तत्वमसे इति भगवान बरनितह अयमाशयं करपात्र स्वामिनह एवमाहु गणपतेहे स्वरूपे नरत्व गजत्वयोह सामन्जस्यं द्रिश्यते परस्पर विरुधत्वेन प्रतीयमानयोह तत्पदार्थ त्वम्पदार्थयोह अभेदं सूचयतीव प्रतीयते तत्पदार्थह तावत सर्वजगत्कारण सर्वग्य सर्वशक्तिमान परमात्मा एवस्यात त्वम्पदार्थस्तु अल्प ज्याल्प शक्तिमान जीवात्मा भवेत तद भयोर आइक्यम यद्यपी आपात विरुद्धं तत्थापी लक्षणा तह विरुद्धाम्षद्वयत्यागेन एकतामुपईती लोके यद्यपी नरत्व गजत्वयोह आइक्यम नसिध्यती तथापी लक्षणातः विरुद्धाधर्माश्रये भगवती तस्यसामंजस्यं भवती तत्पद लक्ष्यार्थं सर्वोपाधि निश्कृष्टं सत्यम ज्ञानम अनंतं ब्रम्ह इती एवनलक्षणलक्षितं निर्विशेशं परंब्रम्ह त्वंपद लक्ष्यार्थं सर्वोपाधिकं सगुणं अपरंब्रम्ह द्वयोरेत योह अखंड़ाई करसे असिपदार्थे सामन्जस्यम भवति इत्थम नरत्व गजत्वयोह सामन्जस्यम गणपतेह स्वरूपे सिझ्जदि त्वंपदार्थः नरस्वरूपः तत्पदार्थश्च गजस्वरूपः एवं असिपद व्यपदेश्ये अखंड़ाई करसे गणपति स्वरूपे नरत्व गजत्वयोह सामन्जस्यम द्रिश्यते नरात्जातानी तत्वानी नराणीती विदुर्बुधाह इत्थि गजशब्दार्थश्च एवं निरुच्यते समाधिना योगिनह गच्छंति यत्र इति गहा यस्मात बिम्बप्रति बिम्बबत्तया प्रणवात्मकं जगत जायते इति जहा सर्वोपाधिकं त्वंपदार्थात्मकं नरत्वं गणेशस्य पादाधिकंठपर यंत परिच्छिन्नस्य देहस्यलक्षण। अतह सर्वोपाधिक त्वात इदम निरुपाधिक ब्रम्हा पेक्षया निक्रष्टतरं। निरुपाधिकं तत्पदार्थात्मकं गजट्वं गणेशस्य शिरफपरिच्छिन्नस्य देहस्यलक्षण। अतह निरुपाधिक त्वात इदम सोपाधिक ब्रम्हा पेक्षया उत्कृष्टतरं। संपूर्णह पादाधि शिरफपर्यंतह गणेश विग्रहह असिपदव्यपदेश्यह। तत्रोच्यते पुराणेश। कंठाधो मायया युक्तं। मस्तकं ब्रम्हवाचकं। वक्तराख्यं तेनविग्नेशह। तेनायं वक्रतुंडकह। इति एकशब्दात्मिकामाया। तस्याहा सर्वसमुत्भवं। दंतस्सत्ताधरस्तत्र माया चालक उच्यते इतिच। एवं सर्वैरप्यस्माभिही पूर्वोक्तईही प्रमानईही निर्धारितं गणपतितत्वं ग्येयं। पारलोगिक तत्व निर्धारने शास्त्रं एकमात्रं प्रमाण। अतये वोक्तं गीतासु भगवता तस्मात छास्त्रं प्रमाणंते कार्या कार्य व्यवस्थितव ज्यात्वा शास्त्र विधानोक्तं कर्मकर्त्तुमि हारहसी इति अनेन भाषणमिदं समापयाम हरनमफ पार्वती पतये हरहर महादेव